हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अजीज शेख। आप देख रहे हैं the movies talk show channel, जिसमें आज मैं रिव्यू करने वाला हूं नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई film Gunjan Saxena the Kargil girl, जिस फिल्म की लेंथ लगभग डेढ़ घंटे की ही है। लेकिन आज के टाइम पर जो सबसे बड़ा सवाल निकल कर आ रहा है इस फिल्म को लेकर, जो कि है कि क्या आपको ये फिल्म देखनी भी चाहिए या नहीं, तो मैं उन्हीं सभी डिटेल्स पर बात करने वाला हूँ जो कि पूरी तरीके से स्पॉइलर फ्री रहेगी। तो चलिए अब ज्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए बिल्कुल सीधे आते हैं फिल्म के पॉइंट्स पर। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक और छोटी सी रिक्वेस्ट, चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करने की। सो फ्रेंड्स, मैं हर बार अपनी फिल्मों के रिव्यू में फिल्मों को काफी ऑनेस्टी से रिव्यू करता हूं और इस बार भी इस फिल्म को रिव्यू करते वक्त मैं ये बात फिर से दोहराऊंगा कि मैं ये रिव्यू पूरी तरीके से ऑनेस्टी से दे रहा हूं। ना मुझे धर्मा प्रोडक्शन की तरफ से पैसे मिले हैं और ना ही नेटफ्लिक्स की तरफ से। जो बात सच है इस फिल्म को लेकर उन्हीं की डिटेल्स में इस वीडियो में बात करेंगे, क्योंकि आज का टाइम एक ऐसा टाइम हो गया है जहाँ पर ऐसी सिंपल और स्वीट सी फिल्मों को भी काफी बड़ी बड़ी एक्सप्लेनेशन बनाकर लोगों को ये एक्सप्लेन करना पड़ता है कि क्या आपको ये फिल्म देखनी चाहिए या नहीं। वेल, अगर सिंपली कहे, मेरी नजर में ये फिल्म एक वन टाइम वॉच तो डेफिनेटली है। जी हाँ, और मेरे हिसाब से मुझे लगता है अगर आपने इस फिल्म को मिस कर दिया तो आप एक काफी इंपॉर्टेंट मैसेज मिस कर दोगे जो इस फिल्म में दिया गया है, वो भी बहुत खूबसूरती से। और मुझे नहीं लगता है कि आपको बाकी और किसी की भी बात सुननी चाहिए जिन्हें रिव्यू के नाम पर कुछ भी करना नहीं आता। जैसे कि कुछ लोग ओटीटी के प्लेटफॉर्म को डब्बा बुलाते हैं, तो कुछ लोग फिल्म को नेपोटिज्म की नजर से देखकर इसे देखना नहीं चाहते, और कुछ ने तो फिल्म भी नहीं देखा लेकिन फिर भी टाइटल में रिव्यू लिखकर लोगों को बेवकूफ बनाने से पीछे नहीं हटेंगे। और मैंने काफी बार अपनी वीडियोज में भी आपको ये बताया है कि नेपोटिज्म जैसी नाम की चीज सिर्फ बॉलीवुड इंडस्ट्री में नहीं बल्कि हर जगह फैली हुई है। इसलिए सिर्फ एक ही चीज को पॉइंट आउट कर कर आप उसी पर बार बार बात करते रहोगे तो उससे कोई मतलब बनने वाला है नहीं, क्योंकि नेपोटिज्म के नाम पर बॉलीवुड में पहले भी काफी ज्यादा ट्रेंड चला है और अभी भी चल रहा है, जिस नाम को कुछ फेक लोग बस यूज कर कर अपनी पॉपुलैरिटी गेन करना चाहते हैं। और ऑब्वियसली इसमें शामिल बहुत सारे एक्टर्स और कुछ घटिया लोग भी है, और हाँ, इनमें गिनती कुछ यूट्यूबर्स की भी होगी। तो आज इस वीडियो में मैं फिल्म के रिव्यू के साथ साथ कुछ और पॉइंट्स भी आपको गिनाऊंगा कि एक्चुअल में फिल्म देखने के लिए आपको किन किन चीजों पर ध्यान देना पड़ता है और किन चीजों पर नहीं, क्योंकि ज्यादातर तो लोग इस फिल्म को सिर्फ Janhvi Kapoor के नाम से ही देखना नहीं चाहते, जो कि सच में बहुत ही ज्यादा गलत बात है। तो पहले बात करते हैं फिल्म के प्लॉट की, जिसमें कहानी का पूरा पूरा फोकस GUNjan saxena की लाइफ पर किया गया है, जो बचपन में प्लेन में बैठने के बाद ये तय कर लेती है कि बड़ी होकर उसे एक पायलट ही बनना है। लेकिन देखते ही देखते ये सपना एयरफोर्स पायलट में कैसे कन्वर्ट हो जाता है, वही सारी डिटेल जानने के लिए आपको देखनी पड़ेगी फिल्म GUNjan saxena. यानी स्टोरी से हमें ये बात पता चलती है कि ये फिल्म एक बायोपिक फिल्म है Indian air force pilot Gunjan Saxena की, जिन्होंने कैसे अपनी जगह इतिहास में दर्ज कर ली अपनी फ्रेंड और पार्टनर श्री विद्या राजन के साथ, जिन्हें अफसोस के साथ इस फिल्म में दिखाया नहीं गया। अब पता नहीं इसके पीछे का रीजन क्या है कि इस फिल्म में श्री विद्या राजन के कैरेक्टर को ऐड ही नहीं किया गया, या फिर हो सकता है कि उनकी तरफ से परमिशन नहीं दी गई होगी कि उनके कैरेक्टर को इस फिल्म में दिखाया जाए। तो अगर ऐसा कुछ है तो उन सभी चीजों को बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज कर कर इस फिल्म में डाला गया है कि एक कैरेक्टर अगर फिल्म में नहीं होगा तो उसके बिना भी एक अच्छी बायोपिक फिल्म को कैसे बनाया जा सकता है, खास करके जब बात हमारे देश की एयरफोर्स की आती है, जिन्होंने एक लीगल नोटिस सेंसर बोर्ड को भी भेजा है ये दावा कर करके ये फिल्म एयरफोर्स की छवि खराब करती है कि एयरफोर्स औरतों को लेकर नजरिए में बहुत ही ज्यादा अलग है और इसका असर बाकी दूसरे आने वाली जनरेशन पर भी बहुत ज्यादा बुरा पड़ सकता है, खास करके एयरफोर्स को लेकर। लेकिन मैं मेरे पॉइंट की बात करूं तो ये कहानी हमें एयरफोर्स के साल 1995 में ले जाती है, जिस वक्त इंडियन एयरफोर्स की हिस्ट्री में कोई भी लेडी एयरफोर्स पायलट नहीं थी। तो उस टाइम पर एयरफोर्स या फिर आर्मी में किसी औरत का मर्दों के साथ आकर उनके बराबर खड़े होना, तो ये बात आर्मी के सभी लोगों को तो अच्छी नहीं लगेगी, जिसे इस फ़िल्म में भी दिखाया गया है। और इसके अलावा जो सबसे बड़ा रीजन है आर्मी में औरतों को लेकर हर बार कंपेरिजन करने की, तो हर बार इस पर पूरी की पूरी चर्चा पॉलिटिकल के लोगों ने ही किया है, यानी कि गंदी राजनीति इस टॉपिक पर भी चली थी, जिसकी पूरी डिटेल मेरे हिसाब से तो आपको ऑब्वियसली इंटरनेट पर सर्च कर कर देख लेना चाहिए कि कैसे धीरे धीरे सरकारों की तरफ़ से कितना ज़्यादा प्रेशर बनाया जाता आर्मियों पर कि औरतों को आर्मी में शामिल होना नहीं चाहिए। लेकिन इस फ़िल्म में उन सभी चीज़ों को बिल्कुल भी छेड़ा नहीं गया ताकि ये फ़िल्म किसी भी कॉन्ट्रोवर्सी में ना फंसे। बट ऐसा हो ऑब्वियसली मुमकिन नहीं, क्योंकि आज के टाइम पर ट्रोलिंग कुछ अलग ही लेवल पर चली गई है, जहाँ पर लोग सोशल मीडिया पर अपनी राय रखते हैं, वो भी काफ़ी फ्रीडम ऑफ़ स्पीच के साथ, और कुछ लोग कैमरे के सामने बस बैठकर उल्टियाँ ही करना जानते हैं, भले से ही उन्हें फ़िल्मों के बारे में ए या फिर बी कुछ भी पता ना हो। और मेरे हिसाब से ये फ़िल्म बॉलीवुड की बायोपिक की लिस्ट में बहुत ही अलग लेवल पर आती है, क्योंकि ये फ़िल्म बहुत ही अच्छी तरीके से बनाई गई बायोपिक फ़िल्म है। बट मैं अब चाहूँगा कि बॉलीवुड में अगर GUNJAN SAXENA पर फ़िल्म बन सकती है तो ऐसी ढेरों मिसाल आपको इंडियन आर्मी, एयरफोर्स और इंडियन नेवी में लेजेंड्स की मिल जाएगी, जिनमें से अगर मैं कुछ एग्जाम्पल की बात करूँ तो अगर फीमेल्स की ही बात करें तो इस लिस्ट में नाम काफ़ी रिस्पेक्ट के साथ किरण शेखावत, दिव्या अजीत कुमार, प्रिया जिंगन, मिताली मधुमिता, पद्मा बंदोपाध्याय, पुनीता अरोरा, हरिता कौर देवल, शांति तिग्गा, डॉक्टर सीमा राव और आखिर में नाम आता है अवनी चतुर्वेदी का। ये सारे के सारे लेजेंड्स हैं जिन्होंने इतिहास में हमारे देश के लिए काफ़ी कुछ किया है, वो भी अपनी मेहनत और काबिलियत से। और अब आ जाए फिर से फ़िल्म के पॉइंट पर, तो जिस तरीके से इस पूरी की पूरी फ़िल्म की स्क्रिप्टिंग की गई है उसमें हमें GUNJAN SAXENA के साथ साथ उनकी फैमिली भी दिखाई जाती है कि किस तरीके से GUNJAN SAXENA को उसके माता पिता और भाई पूरी तरीके से सपोर्ट करते थे कि अपने सपनों से कभी भी पीछे नहीं हटना चाहिए, खास करके GUNJAN SAXENA के पिता, जिनके कैरेक्टर का रोल प्ले इस फ़िल्म में obviously legendary actor Pankaj Tripathi ने प्ले किया है और उनकी परफॉर्मेंस और जिस तरीके से ठहराव ले लेकर वो डायलॉग्स बोलते हैं वो काबिल तारीफ़ है। खैर, लेकिन उनकी मैं जितनी भी ज़्यादा तारीफ़ करूँ वो कम है। और ऐसा नहीं इस फ़िल्म में सिर्फ़ काम Pankaj Tripathi का ही देखने जैसा है। इस फ़िल्म में देखने के लिए आपको सभी के सभी टैलेंट से भरे हुए एक्टर्स मिलेंगे, जिनके नाम मैं आपको आगे बताऊँगा, क्योंकि अभी यहाँ पर बात चल रही है फ़िल्म की राइटिंग की, जिसे बहुत ही अच्छी तरीके से लिखकर ये बात साफ़ कर दी गई फ़िल्म को डायरेक्ट कर कर कि ये फ़िल्म आपको दिखाने के लिए सिर्फ़ देशभक्ति ही लेकर नहीं आई है, क्योंकि मुझे पता है कि देशभक्ति का सेंटीमेंट हम इंडियंस में इतना ज़्यादा भरा हुआ है जो सिर्फ़ थिएटर्स में ही ज़्यादा निकलता है, और उस पर आप फ़िल्मों को कैसी भी बना लो, जिसके बाद अगर कोई उस फ़िल्म के अगेंस्ट खड़ा होगा तो कुछ लोग लोगों को जज करना शुरू कर देते हैं और यही कहते हैं कि देश पर बनी हुई फ़िल्म को बुरा कहने का हमारा कोई भी हक नहीं। वेल, फ़िल्म फ़िल्म के हिसाब से देखी जानी चाहिए, जिसमें अगर पॉइंट्स गलत हो गए तो डेफिनेटली आप उन्हें पॉइंट आउट ही करो, जो कि इस फ़िल्म के हिसाब से अगर देखा जाए तो ये फ़िल्म हमें देशभक्ति के हिसाब से नहीं बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ़ GUNJAN SAXENA की नज़रों से दिखाई जाती है कि उनकी लाइफ का स्ट्रगल कितना ज़्यादा कठिन था, वो भी उस टाइम पीरियड में, जिस टाइम पीरियड में लोग खास करके मर्द औरतों को अपने बराबर नहीं समझते थे। और ये चीज़ भी धीरे धीरे आर्मी में भी चेंज हुई और आज देश एक अलग ही राह पर चल रहा है। बट इस चीज को इतना ज्यादा बढ़ावा मिला कि कुछ फेमिनिस्ट लोग भी पैदा हो गए, आई मीन स्ट्रॉन्ग फेमिनिस्ट, जो फेमिनिस्ट को एक अलग ही लेवल पर लेकर चले गए हैं। लेकिन ये फिल्म फेमिनिस्ट के उस लेवल को पूरी तरीके से मुंह तोड़ जवाब देकर हमें एक सीधी और साफ बात समझाती है कि औरतों को मर्दों से बिल्कुल भी कम नहीं समझना चाहिए। और इसके अलावा काफी लोगों ने फिल्म देखकर ये भी पॉइंट रखे कि फिल्म के टाइटल में कारगिल गर्ल लिखा हुआ है और फिल्म में हमें वैसे एक्शन सीक्वेंसेस दिखाए नहीं गए। बल्कि तो फिल्म में जैसे कि मैंने कहा वो फोकस GUNJAN SAXENA की जर्नी पर किया गया है, ना कि कारगिल वॉर पर। और जो भी वॉर फिल्म के एंड के 20 मिनट में दिखाई गई है वो सिचुएशन के हिसाब से ठीक है, क्योंकि जैसे कि मैंने कहा फिल्म को एक जर्नी के थ्रू दिखाया गया है, ना कि आपको एंड में बहुत सारी वॉर्स दिखाई जाएगी जिसमें हर एक कारगिल की उस वॉर में एयरफोर्स पायलट GUNJAN SAXENA का सामना दुश्मनों से हो रहा है और हर बार वो गोलियों से बचते बचाते आर्मी के लोगों को बिल्कुल सही सलामत लेकर आ रही है। बल्कि कुछ सिचुएशन रियल लाइफ में थोड़ी अलग भी होती है और इसीलिए मैंने जैसे कि कहा उन सभी पॉइंट्स को छेड़ा नहीं गया, तो वो बहुत ज्यादा अच्छा लगा मुझे इस फिल्म में। और जिस तरीके से फिल्म के डायरेक्टर शरद शर्मा ने फिल्म को डायरेक्ट किया है, उनका डायरेक्शन भी बिल्कुल अच्छा है। वेल ये इनकी करियर की पहली डेब्यू फिल्म है जिन्होंने फिल्म डायरेक्ट के साथ साथ फिल्म की कहानी भी लिखी है निखिल मल्होत्रा के साथ मिलकर। उसके अलावा एडिटिंग की बात करें अब तो फिल्म की एडिटिंग भी अच्छी है, जिसे काफी फास्ट पेस पर रखकर फिल्म को बहुत ही सिंपल और स्वीट बनाया गया है ताकि हम फिल्म देखते वक्त बिल्कुल भी बोर ना हो। और इसके अलावा बात करें फिल्म के बीजीएम की तो फिल्म का बीजीएम भी अच्छा है। और इसके अलावा फिल्म के दो हार्ट टचिंग सॉन्ग्स, जिसमें से एक रेखा भारद्वाज का गाया हुआ गाना डोरी टूट गई और अरिजीत सिंह का गाया गया गाना भारत की बेटी, ये दोनों ही सॉन्ग सच में सुनने में बहुत ही ज्यादा सुकून देते हैं, खास करके भारत की बेटी सॉन्ग। और अब आ जाए परफॉर्मेंस पर, तो जैसे कि मैंने कहा फिल्म में Pankaj Tripathi की परफॉर्मेंस सच में टॉप नॉच है। उसके अलावा तारीफ फिल्म के बाकी और एक्टर्स की तो बनती ही है, जैसे कि GUNJAN SAXENA की माँ का रोल प्ले कर रही है एक्ट्रेस आयशा रजा, उनका भी काम आपको बहुत ज्यादा अच्छा लगेगा। और उसके अलावा अंगद बेदी का भी काम फिल्म में ठीक ठाक है, लेकिन एयरफोर्स आर्मी के ऑफिसर के रोल में फिल्म में जो दो कैरेक्टर्स दिखाए गए हैं, सच में उन दोनों कैरेक्टर्स में जान Vineet Kumar Singh और मानव विज ने बहुत ही अच्छी तरीके से डाली है। खास करके तारीफ मानव विज की होनी चाहिए, जिनकी परफॉर्मेंस आपको एयरफोर्स पायलट के ऑफिसर के रूप में बिल्कुल ही शानदार लगेगी, क्योंकि उनकी परफॉर्मेंस ही ऐसी है। और अब बात करें डिसअपॉइंटमेंट की, जिसका पूरा पूरा क्रेडिट लोग Janhvi Kapoor को ही दे रहे हैं। वेल तो ऐसा नहीं है कि उनकी परफॉर्मेंस फिल्म में इतनी ज्यादा खराब है कि आप पूरी के पूरी फिल्म की भर भर कर बुराई करो। क्यों तो चलिए अब उसे एक्सप्लेन करते हैं। वेल देखा जाए तो Janhvi Kapoor के करियर की ये तीसरी फिल्म है और तीनों ही फिल्म में नो डाउट उनकी परफॉर्मेंस बिल्कुल ही सेम रही है। लेकिन GUNJAN SAXENA एक ऐसी फिल्म है जिसमें GUNJAN SAXENA का कैरेक्टर बहुत ज्यादा डरा हुआ और कंफ्यूज रहता है, जिस कैरेक्टर का रोल प्ले मेरे हिसाब से तो Janhvi Kapoor ने बहुत ही अच्छा प्ले किया है। अब मुझे पता है वो नेचुरल एक्टर नहीं है, लेकिन जैसे कि मैंने कहा कुछ रोल्स कुछ एक्टर्स के लिए बने हुए होते हैं जिन्हें एक्टिंग करनी नहीं आती, बट ऐसी एक फिल्म निकल कर आ जाती है जिसमें उनकी एक्टिंग उस कैरेक्टर में बिल्कुल परफेक्ट बैठ जाती है, जो कि मेरे हिसाब से GUNJAN SAXENA के रोल में Janhvi Kapoor की भी कुछ हद तक परफेक्ट बैठती है। लेकिन हाँ, उस टाइम की GUNJAN SAXENA जो बहुत ही ज्यादा कंफ्यूज थी और आज की कॉन्फिडेंस से भरी हुई GUNJAN SAXENA बहुत ज्यादा अलग है। यानी दोनों ही पर्सनैलिटी में कारगिल वॉर के बाद बहुत सारे चेंजेस आ गए थे, जो कि हर एक काम कर रहे एक्सपीरियंस लोगों में डेफिनेटली आ जाते हैं, जो स्टार्ट के वक्त नया काम या फिर कुछ करियर में चूज करते वक्त उनकी लाइफ में बिल्कुल भी नहीं रहता। और ऐसी ही किसी अच्छी परफॉर्मेंस की बात करूं तो 2016 की फिल्म नीरजा को कौन भूल सकता है, जिसमें सोनम कपूर ने भी नीरजा के कैरेक्टर के रोल में बिल्कुल जान डाल दी थी। उसके बाद आप उनके करियर की बाकी दूसरी फिल्मों को उठाकर देख लीजिए जो नीरजा से पहले और उसके बाद बनी थी, उन सभी फिल्मों में उनकी परफॉर्मेंस बिल्कुल सेम है, यानी नो एक्सप्रेशन, और अब मुझे लगता है ऐसा ही कुछ Janhvi Kapoor के साथ भी हो सकता है, अगर वो अपनी एक्टिंग में बिल्कुल भी इम्प्रूवमेंट नहीं लाएगी तो, वरना उनका करियर भी बॉलीवुड में जितनी जल्दी ऊपर चढ़ा है उतनी ही जल्दी नीचे भी गिरेगा, ठीक इमरान खान एक्टर की तरह, जिनके करियर की पहली फिल्म जो साल 2008 में आई थी जाने तू या जाने ना, उस फिल्म को देखकर ये लग रहा था कि इमरान खान की परफॉर्मेंस सच में एक नेचुरल बॉर्न एक्टर जैसी है। लेकिन उनके करियर की बाकी फिल्में, भाई सुभान अल्लाह उनकी क्या बात करूं, क्योंकि उन्होंने अपने करियर में एक से बढ़कर एक घटिया फिल्मों में काम किया है और हर एक फिल्मों में उनकी परफॉर्मेंस जैसे कि मैंने कहा बिल्कुल सेम थी, वो भी एक्टिंग के लेवल में। तो अब I think मुझे लगता है मुझे जो कुछ भी समझाना था आपको इस फिल्म को लेकर कि आप इस फिल्म को हेट करो या फिर नहीं, वो मैंने पूरी तरीके से समझा दिया है। बाकी अब मर्जी आपकी है कि आप इस फिल्म को लेकर क्या सोचते हो क्या नहीं। तो चलिए अब ज्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए आते हैं फिल्म की रेटिंग्स पर, जिनमें अगर मैं बात करूं फिल्म के एक्शन की, तो एक्शन के लिए मेरी रेटिंग रहेगी पांच में से ढाई स्टार की, क्योंकि एक्शन सीक्वेंस फिल्म में अच्छे शूट किए गए हैं, जो कि definitely hand to hand combat नहीं बल्कि पूरे के पूरे चॉपर्स के एक्शन है, जो अगर फिल्म में अच्छी तरीके से शूट नहीं किए जाते तो ऑब्वियसली फिल्म के एक्शन उस लेवल के नहीं बनते जो इस फिल्म के है। और इसके अलावा बात जाए फिल्म की कॉमेडी पर, तो कॉमेडी के लिए मेरी रेटिंग रहेगी पांच में से दो स्टार की, क्योंकि फिल्म में इतनी कॉमेडी तो डाली गई है कि फिल्म देखते वक्त आपके चेहरे पर मुस्कान रहती है। और हाँ, इसके अलावा फिल्म के डायलॉग्स पर भी बहुत ज्यादा ध्यान दिया गया है। खैर तो अब बात करें ड्रामा की, तो ड्रामा के लिए मेरी रेटिंग बनेगी पांच में से साढ़े तीन स्टार की, जो कि ऑब्वियसली ये फिल्म डिजर्व करती है। क्यों और किस लिए उस पर पूरी की पूरी डिटेल वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दी है। और हॉरर की रेटिंग तो पांच में से जीरो स्टार की ही रहेगी। इसके अलावा बात जाए सस्पेंस पर, तो सस्पेंस के लिए मेरी रेटिंग रहेगी पांच में से एक स्टार की। भले से ही फिल्म स्टार्ट से लेकर एंड तक बहुत ही इजी प्रेडिक्टेबल क्यों ना हो, लेकिन कुछ छोटे मोटे एलिमेंट्स तो डाले गए हैं जिनके चलते सस्पेंस के लिए एक स्टार तो बनता ही है। और अब आ जाए मासेस, क्रिटिक्स और मेरी राय पर, तो इन तीनों ही नजरिए से इस फिल्म की रेटिंग सीधे सीधे बी प्लस की बनेगी। जी हाँ, क्योंकि जिस तरीके से इस फिल्म को जैसे कि मैंने कहा बनाया गया है और इसे अगर मासेस ऑडियंस भी देखती है जिस पर सिचुएशन ऐसी नहीं होती तो उन्हें ये फिल्म ऐसी ही लगती जो मैंने आपको बताई है। इसके अलावा क्रिटिक्स की राय तो आपको पता ही है कि उन्हें ये फिल्म कितनी ज्यादा पसंद आ रही है और मेरी राय मैंने आपके सामने रख दी है कि मेरा पर्सनल ओपिनियन क्या है इस फिल्म को लेकर और मुझे ये फिल्म कैसी लगी। तो अब बारी आपकी है comment में लिखकर बताने की कि अगर आपने ये फिल्म देखी है तो आपको ये फिल्म कितनी ज्यादा पसंद आई है और कितनी नहीं। और इसके अलावा अगर आपको मेरा काम जरा सा भी पसंद आया है तो मेरे इस वीडियो को तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि मुझे मोटिवेशन मिलती रहे इस टाइप के कंटेंट को अपने चैनल पर कंटिन्यू रखने की। तो चलिए अब खत्म करते हैं वीडियो को यहीं पर। मैं हूं अजीज शेख, आप देख रहे थे the movies talk show channel, जिसे अगर आपने अभी तक Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए और बगल में बने हुए इस बेल आइकन के साथ साथ नोटिफिकेशन को ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा। इससे होगा ये कि मैं अपने चैनल पर जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। इसलिए चैनल को Subscribe, वीडियो को लाइक और शेयर करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो अब मुलाकात होगी आपसे फिर से किसी और फिल्म के रिव्यू या फिर फिल्म के अपडेट में। तब तक के लिए बाय।